हेलो एवरीवन, आज दिनांक 7 फरवरी 2022 को बिहार बोर्ड के 12th biology सब्जेक्ट का Exam हुआ है। इस वीडियो में हम बिहार बोर्ड के class 12th सब्जेक्ट biology के ई सेट के क्वेश्चंस और आंसर्स को डिस्कस करेंगे। वैसे biology में जितने भी सेट्स हैं, सारे सेट्स में क्वेश्चंस तो सेम ही रहते हैं, एक ही जैसे रहते हैं, बस क्वेश्चंस को आगे पीछे कर दिया जाता है। इसलिए अगर आप इस वीडियो के अंदर सेट ई के क्वेश्चंस के आंसर्स को भी देखते हैं तो जो क्वेश्चंस आपके अलग-अलग सेट्स में आए हुए हैं उनके आंसर भी एक ही जैसे रहेंगे, सेम ही रहेंगे। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर यहाँ पर दिख रहा है कि ये जो है ट्वेल्थ का, ट्वेल्थ मीन्स इंटरमीडिएट का है ये क्वेश्चन पेपर और annual Exam है और आज ही Exam हुआ है, सात फरवरी, सात फरवरी 2022 को ये Exam हुआ है। सब्जेक्ट आपका biology है। तो इसमें हम एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस और उसके आंसर्स को डिस्कस करेंगे। तो जो सेक्शन फर्स्ट है आपका, सेक्शन फर्स्ट में ही ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस हैं, तो इन क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। जो सेक्शन ए है जिसमें सेवेंटी, सत्तर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं, जिसमें से आपको कोई 35 क्वेश्चंस के आंसर्स को करना है या करने थे, तो इसमें हम लोग फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि पूसा शुभ्रा जो है वह किसका किस्म है, किसका मतलब वैरायटी है, तो इसका आंसर हो जाएगा कॉलीफ्लावर, फूल गोभी। बिना फर्टिलाइजेशन के अगर हमें प्लांट बनाना है तो इसके लिए जो मेथड होगा वह होगा वेजिटेटिव प्रोपेगेशन। इसका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो गेहूं है, ट्राइटिकम एस्टिवम जो है, उसमें क्रोमोसोम्स के नंबर जो हैं हैप्लॉइड सेल में होता है, हैप्लॉइड सेल मीन्स एन में होता है टोटल 7 क्रोमोसोम, और यहाँ पर क्या है, हेक्साप्लॉइड है, मीन्स यहाँ पर सिक्स एन में कितना क्रोमोसोम्स होगा, तो सिक्स एन में होगा 42 क्रोमोसोम्स, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे बॉडी में एडीए कहाँ पर बनता है, जो एक एंजाइम है वह कहाँ पर बनता है, तो इसका आंसर हो जाएगा लिम्फोसाइट्स। अल्फा वन जो एंटीट्रिप्सिन है, अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन जो है उसको हम किस चीज़ में यूज करते हैं, तो इसका आंसर जो होगा वह होगा एम्फीसीमा, जो एक डिजीज है उसको हम लोग क्योर करने में या ट्रीट करने में इसका इस्तेमाल करते हैं। हाइब्रिडोमाज जो है इस टेक्निक का हम किस चीज़ में यूज करते हैं, तो इसे हम एंटीबॉडीज को बनाने में, खास करके जो मोनल, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज होते हैं उनको बनाने में करते हैं। आंसर ये हो जाएगा।
इनमें से कौन है जो मीथेन गैस रिलीज करते हैं? तो धान का खेत भी होगा, टर्माइट्स भी होंगे, पशु भी होंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द एबव। इसका आंसर ये हो गया। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूक्लिक एसिड को, न्यूक्लिक एसिड मीन्स डीएनए या आरएनए है, तो उसे हम उसे किस एंजाइम के द्वारा ब्रेक कर सकते हैं, तोड़ सकते हैं? इसका आंसर हो जाएगा न्यूक्लिएज एंजाइम। अगला क्वेश्चन है कि जो वेल है, जैसे ह्यूमन का हैंड हाथ हो गया, बैट का विंग हो गया और वेल का फ्लिपर है, तो ये सब जो है होमोलोगस ऑर्गन्स, मतलब इन अलग-अलग एनिमल्स के जो ऑर्गन्स हैं, ये जो ऑर्गन्स हैं इनके ओरिजिन और स्ट्रक्चर सेम है, लेकिन इनका फंक्शन अलग है, इसलिए इसे होमोलोगस ऑर्गन्स कहते हैं। पीसीआर टेक्निक के द्वारा जो डीएनए प्राइमर्स होते हैं, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए प्राइमर्स होते हैं, तो उसे सिंगल स्ट्रैंडेड जो डीएनए स्ट्रैंड होता है उसके साथ ऐड कर देते हैं, जोड़ देते हैं, तो इस प्रोसेस को बोलते हैं एनीलिंग कहते हैं। इनमें से कौन है जो आरडीटी का टूल नहीं है? समझना होगा आरडीटी मीन्स क्या हुआ? आरडीटी मीन्स हो गया रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी। इनमें से कौन है जो recombinant DNA technology, recombinant DNA technology में का टूल नहीं है? तो इसका आंसर होगा इंट्रॉन्स, बाकी ये तीनों है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंजाइम टैग पॉलीमरेज जो है वह किससे हम प्राप्त करते हैं? Enzyme Taq polymerase PCR technique में यूज किया जाता है, तो इसे हम थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से हम लोग आइसोलेट करते हैं। वर्ल्ड हेल्थ डे जो है वह कब मनाया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा सेवेंथ अप्रैल हो जाएगा, सात अप्रैल को मनाते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एमनियोसेंटेसिस जो एक टेक्निक है उसमें हम, जो एमनियोसेंटेसिस टेक्निक है उसमें हम किसका एनालिसिस करते हैं? तो इसका आंसर होगा एमनियोटिक फ्लूइड। जो एम्ब्रियो या फीटस होता है उसके चारों तरफ का जो फ्लूइड होता है उसको हम लोग निकाल करके सेक्स कौन सा है, एम्ब्रियो का सेक्स क्या होगा या और भी कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है कि नहीं, उसके लिए एमनियोसेंटेसिस टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं और एमनियोटिक फ्लूइड का हम लोग स्टडी करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एजोला एक फर्न है। एजोला जो है यह क्या है? एक फर्न है, मीन्स टेरिडोफाइट है। ये किसके साथ सिम्बायोटिक रिलेशनशिप बनाता है? तो यह बनाता है एनाबीना के साथ। और ये एनाबीना क्या है? तो ये है एक ब्लू ग्रीन एल्गी।
ब्लू ग्रीन एल्गी है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेप्टल सेल्स जो होते हैं ये क्या दिखाते हैं? तो ये दिखाते हैं एंडोमाइटोसिस और पॉलीप्लॉइडी। फैक्ट जो एस्टामेन में जो फिलामेंट और एंथर होता है, तो एंथर में जो प्रत्येक कॉर्नर पर माइक्रोस्पोरेंजियम होता है, तो उसमें जो सेल्स के फोर लेयर्स होते हैं, एपिडर्मिस, एंडोथेशियम, मिडिल लेयर और टेपिटम जो होता है, तो जो टेपिटम लेयर के जो सेल्स होते हैं टेपिटल सेल्स, तो उसमें एंडोमाइटोसिस और पॉलीप्लॉइडी दोनों कंडीशन देखने को मिलता है, इसे सेल्स पॉलीप्लॉइड हो आते हैं। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेगास्पोर मदर सेल से क्या बनता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मेगा स्पोर्स बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो स्ट्रेस साइकिल होते हैं वो किसमें, किसके फीमेल के द्वारा जो है वह किसके फीमेल में होता है, तो इसका आंसर होगा काव। मंकी और ह्यूमन में जो होता है उनके फीमेल में मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है। ह्यूमन स्पर्म का जो एक्रोसोम होता है हेड रीजन में, वह किससे बनते हैं या किससे डिराइव किए जाते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा गोल्जी बॉडी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्लेसेंटा जो है ह्यूमन में ये किसके किसके द्वारा बनाया जाता है, तो यह बनाया जाता है कोरियन और एलेंटोइस के द्वारा बनाया जाता है। फ्लावरिंग प्लांट या एंजियोस्पर्मिक प्लांट में जो मेल गैमेट्स होते हैं वो किससे बनते हैं, वह बनते हैं जनरेटिव सेल से। एक जनरेटिव सेल का जब माइटोसिस के द्वारा डिवीजन होता है तो एक जनरेटिव सेल से टू मेल गैमेट्स बनते हैं। इनमें से कौन है जो यूट्रस के लाइनिंग में उनका इम्प्लांटेशन होता है, एक एम्ब्रियो है ना, ब्लास्टोसिस्ट, इसका इम्प्लांटेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ह्यूमन एम्ब्रियो जो है वो प्रोटेक्टेड होता है, कहाँ प्रोटेक्टेड होता है, तो इसका आंसर होगा एमनियोटिक फ्लूइड। ह्यूमन का या मैन का जो विकास हुआ, इवोल्यूशन हुआ है, तो उससे उसका जो समय है, मतलब उसका जो एज है, उस एज को हम कैसे निकाल सकते हैं, फाइंड आउट कर सकते हैं, तो रेडियो एक्टिव डेटिंग के द्वारा। डायनासोर्स जो हैं वो आज के डेट में नहीं है, विलुप्त हो चुके हैं और ये है रेप्टाइल्स, तो इसका आंसर होगा एक्सटिंक्ट रेप्टाइल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो सीनोजोइक एरा है वह क्या है, तो यह है age of mammals and modern flora. तो मैमल्स में ही मैन आ जाएगा, फ्लोरा में प्लांट्स आ जाएंगे। जो मॉडर्न फ्लोरा है खास करके जो एंजियोस्पर्म्स हैं उनके लिए दिया गया। तो टोटल सिक्स एराज हैं बायोलॉजिकल टाइम स्केल के अंदर, जो लास्ट वाला लेटेस्ट है उसे हम सीनोजोइक एरा कहते हैं। डीएनए फॉर्म्ड फ्रॉम आरएनए, तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि आरएनए से जो डीएनए बनता है उस डीएनए को हम लोग क्या बोलते हैं, इस डीएनए को हम लोग बोलते हैं सीडीएनए।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह एंजाइम वह एंजाइम जो पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में जिनकी आवश्यकता होती है तो वह कौन सा एंजाइम है? तो इसका आंसर होगा टैक पॉलीमरेज, जो थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से प्राप्त किया जाता है। क्वांटिटेटिव ट्रेट जो मानव में होते हैं उसका एग्जाम्पल कौन सा है? स्किन। क्वांटिटेटिव ट्रेट में और भी है हम लोगों में, जैसे हाइट हो गया या वेट हो गया, तो ये सब क्वांटिटेटिव ट्रेट के अंतर्गत ही आते हैं, मात्रात्मक लक्षण के अंतर्गत आते हैं। एक जीन के जो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो जैसे मान लेते हैं कि कोई एक जीन है, कोई एक जीन है, अब जैसे एक जीन है तो मान लेते हैं उसके दो फॉर्म्स हैं, एक है कैपिटल टी और एक है स्मॉल टी। एक जीन के जो डिफरेंट फॉर्म्स होते हैं उसे क्या बोलते हैं? उसे एलील्स कहते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एलील। पर हालांकि एस होना चाहिए, एलील्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये तो मॉडल Bihar Board में जो मॉडल क्वेश्चन दिया गया था biology का, उसमें भी ये क्वेश्चन था, सेमी क्वेश्चन आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिल्क थ्रेड में, सिल्क के धागे में कौन से प्रोटीन पाए जाते हैं? तो इसका आंसर होगा फाइब्रोइन। शक्ति, रेटेन और प्रोटीना जो है वह किसके वैरायटी है? इनमें लाइसिन अमीनो एसिड भरपूर मात्रा में होता है, तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा मेज, मक्का में होता है। पेनिसिलियम जो है इनमें से क्या बनाते हैं? तो पेनिसिलियम माइटोस्पोर्स भी बनाते हैं, मियोस्पोर्स भी बनाते हैं। पेनिसिलियम में जब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वहाँ पर माइटोसिस के द्वारा स्पोर्स बनते हैं, तो उसे हम माइटोस्पोर्स कह सकते हैं, जैसे कोनिडिया हो गया। और जब पेनिसिलियम में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो वहाँ पर मियोसिस के द्वारा स्पोर्स बनता है, तो उसे मियोस्पोर्स कहते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? बोथ ए एंड सी। इनमें से किसमें फर्टिलाइजेशन इंटरनल होता है, मीन्स बॉडी के अंदर होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा शार्क्स। बाकी के तीनों में एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन देखा जाता है। वेरिएशन, जो विभिन्नताएं हैं, जो विविधता है, उनका मुख्य स्रोत क्या है? स्रोत तो मियोसिस डिवीजन भी है, लेकिन मुख्य स्रोत जो होगा वह होगा म्यूटेशन। कॉपर टी का काम क्या होता है? कॉपर टी जो होता है, इनफैक्ट देखिए कॉपर टी जो होता है, कॉपर का बना हुआ एक टी शेप का स्ट्रक्चर है, इसे हम लोग बोलते हैं कॉपर टी। ये कॉपर टी क्या करता है? ये कॉपर टी जो है फीमेल रिप्रोडक्टिव ट्रैक्ट में, खास करके यूट्रस में कॉपर आयंस रिलीज करता है। और ये कॉपर आयंस क्या करते हैं? स्पर्म की मोटिलिटी को कम कर देता है, स्पर्म का जो स्पीड होता है उसे कम कर देता है और स्पर्म्स को ओवम तक पहुंचने नहीं देता है। तो इस तरह से ये क्या करेगा? कॉपर टी फर्टिलाइजेशन को रोक देता है।
जेनाइटल वार्ट्स एक डिजीज है और ये डिजीज किसके द्वारा होता है? एसटीडी डिजीज है, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज है, ह्यूमन पैपिलोमा वायरस के द्वारा होता है ये डिजीज। डीएनए रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी में क्या यूज किया जाता है? क्लोनिंग वेक्टर यूज किया ही जाता है, रेस्ट्रिक्शन एंजाइम भी किया जाता है, डीएनए लाइगेज जो डीएनए फ्रेगमेंट को जोड़ने में किया जाता है, डीएनए को स्पेसिफिक साइट पर कट करने के लिए रेस्ट्रिक्शन एंजाइम यूज किया जाता है, जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस किया ही जाता है डीएनए के सेगमेंट को प्राप्त करने के लिए। तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा all of these. Genetically engineered bacteria means कोई एक एलियन डीएनए या डीएनए का एक फ्रेगमेंट लेकर के ई कोलाई बैक्टीरिया के अंदर डाल देंगे तो उसे हम बोलेंगे जेनेटिकली इंजीनियर्ड बैक्टीरिया। तो जेनेटिकली इंजीनियर्ड बैक्टीरिया जैसे ई कोलाई है तो उसके द्वारा हम क्या बनाते हैं? जनरली हम बनाते हैं इंसुलिन, जो एक हार्मोन है, एक प्रोटीन भी कह सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा वह वेक्टर है जो डीएनए के एक छोटे से टुकड़े को, स्मॉल फ्रेगमेंट को भी क्लोन कर सकता है, मीन्स रेप्लिकेट करवा सकता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्लाज्मिड हो जाएगा। अगला है कि इनमें से कौन सा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो ब्लंट एंड बनाता है। जैसे मान लेते हैं कि ये डीएनए है, एक एंजाइम है जो डीएनए को कट करता है और कट इस तरह से करता है कि एक जो है सिंगल स्ट्रैंडेड एंड बनता है। ये क्या है? सिंगल स्ट्रैंडेड एंड। और ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड एंड होता है इसे स्टिकी एंड भी कह सकते हैं। अब मान लेते हैं एक दूसरा रेस्ट्रिक्शन एंजाइम है जो डीएनए को कट तो करता है लेकिन यहाँ पर जो बन रहा है ये ब्लंट एंड है, मीन्स यहाँ पर जो एंड है डबल स्ट्रैंडेड है और ये भी डबल स्ट्रैंडेड है, इसे बोला जाता है ब्लंट एंड। ब्लंट एंड किस कौन से रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा बनाया जाता है? तो इसका आंसर होगा इको आरवी। इनमें से कौन सा फोर्टी टू वाला क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा है जो इन सिटू कंजर्वेशन के अंतर्गत नहीं आता है? मीन्स जो एनिमल या प्लांट्स होते हैं उनको जब संरक्षण किया जाता है, कंजर्वेशन, तो जब जो एनिमल या जो प्लांट जहाँ पर है उसको वहीं पर अगर प्रोटेक्शन देंगे, सुरक्षा देंगे, तो उसे बोलते हैं इन सिटू कंजर्वेशन। और यहाँ पर जो बॉटनिकल गार्डन है ये इन सिटू कंजर्वेशन के अंतर्गत नहीं आते हैं। होलॉक गिबन जो है ये कहाँ पाए जाते हैं? ये पाए जाते हैं काजीरंगा नेशनल पार्क में पाए जाते हैं, इंडिया में पाया जाता है। ये काजीरंगा जो नेशनल पार्क है वो आसाम में है। इसमें से एंटीलोप सर्वी कैप्रा जो है वह क्या है? तो यह है इंडेंजर्ड स्पीसीज, विलुप्त होने के कगार पर ये स्पीसीज है। रेड लिस्ट, इसमें से अगला क्वेश्चन है कि जो रेड डेटा बुक है इनमें किसको रखा गया है? तो इनमें तीनों को रखा गया, जो थ्रेटेंड है या वल्नरेबल है या इंडेंजर्ड है, तीन तीनों को रखा गया। तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Next question है।
कि वर्ल्ड कंजर्वेशन डे, विश्व संरक्षण दिवस जो है कब मनाया जाता है? यहाँ पर ये चारों में से कोई सा भी ऑप्शन सही नहीं है। इसका आंसर जो होगा वह होगा ट्वेंटी एट्थ जुलाई, अट्ठाईस जुलाई को ये डे मनाया जाता है। इस तरह से चारों में से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। हमारे ब्लड में एंटीजन और एंटीबॉडी का जो इंटरेक्शन होता है उसे हम बोलते हैं सेरोलॉजी। वो लेप्रोसी एक डिजीज है, ये किसके द्वारा होता है? तो ये होता है माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री के द्वारा होता है। कौन सा वह डिजीज है जो इसमें से प्रत्येक ऑप्शन में दो दो डिजीज के नाम है और दोनों डिजीज कौन से वैसे डिजीज हैं जो वायरस से ही होते हैं, विषाणु से? आंसर होगा मेजल्स और रेबीज। एड्स तो वायरल डिजीज है लेकिन ये तो बैक्टीरियल डिजीज है। कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वह मुख्य प्रदूषक है, पॉल्यूटेंट है किसका? तो एयर का है। किसी भी फॉसिल फ्यूल के इनकम्प्लीट बर्निंग से कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वह प्रोड्यूस होता है, बनता है। इनमें से कौन है जो बायोमैग्निफिकेशन को दिखाता है? तो होता क्या है ना कि जब कोई भी कोई भी मटेरियल सब्सटेंस किसी ऑर्गेनिज्म के अंदर आता है और वह मटेरियल जो होता है न तो वो टूट सकता है, ब्रेक हो सकता है बैक्टीरिया के द्वारा और ना ही उसे बॉडी से एक्सक्रीट किया जा सकता है, उसे बोलते हैं नॉन बायोडिग्रेडेबल पॉल्यूटेंट। और यहाँ पर डीडीटी और मरकरी दोनों है non biodegradable non biodegradable pollutant. इस तरह से दोनों का जो होता है ना, जब फूड चेन में ये दोनों एंटर कर जाते हैं तो दोनों का जो अमाउंट है वो फूड चेन में अलग अलग नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल्स पर इनका अमाउंट बढ़ते जाता है और इसी फेनोमेनन को बोलते हैं बायोमैग्निफिकेशन या बायोलॉजिकल मैग्निफिकेशन बोलते हैं। रेडियो एक्टिव पॉल्यूटेंट का जो एडवर्स इफेक्ट है, विपरीत प्रभाव जो होता है, कुल प्रभाव जो होता है वह होता है जीन म्यूटेशन। डीएनए में न्यूक्लियोटाइड के सीक्वेंस ही बदल जाते हैं, इस तरह से म्यूटेशन हो जाता है। जो हेरोइन होते हैं वह वास्तव में क्या है? तो जो हेरोइन है वह वास्तव में डाई एसिटाइल मॉर्फिन है। ये डीएनए में जो कार्बो कार्बोहाइड्रेट होता है उसे डीऑक्सीराइबोज शुगर कहते हैं, आरएनए में जो होता है उसे राइबोज शुगर कहते हैं। डीएनए के प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में डीऑक्सीराइबोज शुगर, आरएनए के प्रत्येक न्यूक्लियोटाइड में राइबोज शुगर, और ये दोनों शुगर जो है वह पेंटोज शुगर है, पाँच कार्बन वाली शुगर है। डीएनए में जो न्यूक्लियोटाइड का अरेंजमेंट है इसे देखा जा सकता है एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी के द्वारा देखा जा सकता है।
जब डीएनए को 82 से 90 डिग्री सेल्सियस पर रख दिया जाता है तो क्या होता है? डीएनए के दोनों पॉलीन्यूक्लियोटाइड स्ट्रैंड्स एक दूसरे से अलग कर जाते हैं, डीनेचुरेशन हो जाता है, यह अनक्वाइल कर जाता है ये। अगला क्वेश्चन है कि जब जब फ्लावर के अंदर सारे कार्पेल्स जुड़े हुए होते हैं तो उसे बोलते हैं सिनकार्पस। यहाँ पर क्वेश्चन थोड़ा सा ये है, कार्पेल्स या पिस्टिल जब आपस में जुड़े होते हैं तो गाइनोशियम को बोलते हैं सिनकार्पस। रिंग वर्म्स जो डिजीज है वह ह्यूमन में किसके द्वारा होता है? तो यह होता है फंजाई के द्वारा। एड्स का जो जेनेटिक मटेरियल है वह क्या होता है? सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होता है। नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है इनमें से कौन सा करता है? तो नाइट्रोजन फिक्सेशन जो है राइजोबियम बैक्टीरिया करता है। फ्रैंकिया क्या है? तो फ्रैंकिया जो है एक बैक्टीरिया है जो बायो फ्रैंकिया एक बैक्टीरिया है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन में भाग लेता है। इस तरह से बायो फर्टिलाइजर जैव उर्वरक की तरह यह काम करेगा। जीरोफाइटिक एडेप्टेशन किसमें पाया जाता है? एगेवी और ओपेंसिया दोनों प्लांट में जीरोफाइटिक एडेप्टेशंस पाए जाते हैं। लिथोस्फीयर क्या है? तो ये जनरली कह सकते हैं कि नेकेड रॉकी रीजन है, नग्न चट्टानीय प्रदेश है। इमेस्कुलेशन जो है किससे रिलेटेड है? तो इमेस्कुलेशन में क्या होता है, कोई बाइसेक्सुअल फ्लावर को बड कंडीशन में जब एंथर को काट के हटा देते हैं तो उस इमेस्कुलेशन इमेस्कुलेशन क्यों करते क्यों करते हैं कि जो हमारा डिजायर्ड वेराइटीज है, दो वेराइटीज को हमें क्रॉस करवाना है, हाइब्रिडाइजेशन करवाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो मिमिक्री है वह किस चीज़ में यूज किया जाता है? जैसे कलर वगैरह मैच करके एक एनिमल दूसरे एनिमल से कलर मैच करके वो अपने आप को अननोटिस कर देता है, के लिए कंसीलमेंट। माइकोराइजा, ये भी मॉडल सेट का क्वेश्चन है, जो फंजाई और रूट ऑफ जो प्लांट्स होते हैं दोनों के बीच का जो संबंध होता है उसे माइकोराइजा का। म्यूचुअलिज्म जो है वह किस में देखा जाता है? यह देखा जाता है बटरफ्लाई और फ्लावर में देखा जाता है। बटरफ्लाई फ्लावर से नेक्टर ले लेगा और बदले में बटरफ्लाई जब फ्लावर के पास जाएगा तो इसमें पॉलन ग्रेन्स चिपक जाएगा, और जब चिपक जाएगा तो बटरफ्लाई जब किसी दूसरे प्लांट के फ्लावर पर जाएगा, बस एक फ्लावर के पॉलन ग्रेन को दूसरे फ्लावर पर पहुंचा दिया जाए, उन्हें एक दूसरे से बेनिफिटेड है। और यहाँ पर जो हर्मिट क्रैब और सी एनिमोन है, यहाँ पर तो कमेंसलिज्म देखे जाते हैं। तो इस तरह से इसका बेस्ट ऑप्शन बटरफ्लाई फ्लावर ही होगा। जो एसिड रेन होते हैं उनका पीएच कितना होता है? तो इनका पीएच फाइव से सिक्स के नीचे होता है। इस तरह से इसका आंसर जो है ये हो जाएगा।
और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो फोटोकेमिकल स्मॉग होते हैं वो क्या होता है। इफेक्ट समझना होगा। सनलाइट का जो इफेक्ट होता है, सनलाइट के कारण क्या होता है, जो प्राथमिक प्रदूषक होते हैं, प्राइमरी पॉल्यूटेंट्स होते हैं, वो आपस में रिएक्ट करते हैं। रिएक्ट करने के बाद क्या बनाते हैं, कुछ खास तरह के पॉल्यूटेंट बनाते हैं और इसी वजह से जो है स्मॉग वगैरह बनता है। तो यहाँ पर इसका आंसर होगा एस ओ थ्री, पैन और ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन। कैपेसिटेशन एक प्रोसेस है और यह क्या होता है कि स्पर्म इसमें एक्टिव होता है, सक्रिय होता है और यह जो प्रोसेस है यह होता है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंतर्गत अंतर अंदर होता है, ट्रैक्ट में होता है। तो इस तरह से हम लोगों ने इस वीडियो के अंदर जो 70 M C Q type questions थे उन क्वेश्चंस का हम लोगों ने आंसर को डिस्कस कर लिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाइए, शेयर कीजिए, जिससे उन लोगों को भी फ़ायदा हो सके।